गुड मॉर्निंग अल आफ यू सेवंथ भी क्लास साइन्स आज है 27 ऑफ अगस्ट आज का डे है थरस्टे कल आपका टेस्ट वो था एंसक्रान नेम डाल देता हूं तो मैं अपना डाल दिया रोल नमबर में मैंने अपना रोल नमबर डाल दिया ठीक है कि मुझत पूच रहा है कि the coldest reason on earth is the यह वो रहित कि coldest reason earth का कहां पर होता है tropical reason में होता है coastal reason में होता है polar reason में होता है तो आपको बता है polar reason में sunlight नहीं पढ़ती है north pole और south pole में तो इसका सही answer हो जाएगा polar reason second question था tropical reason are tropical reason वो reason होता है जहां पर बारिश भी होती है और जो है वो temperature भी का भी ठीक ही होता है ठीक है मतलब कि sunlight भी पढ़ती है और बारिस भी होती है ठीक है इसका मतलब है यहाँ पर सो से पहला option था dry and humid dry तो नहीं होता है क्योंकि बारिस होती है इसलिए ए अप्सन जो है वो neglect कर दिया हमने second देखिए hot and humid hot and humid होता है क्योंकि sunlight भी पढ़ती है तो hot होता है humid मतलब कि वहाँ पे बारिस के कान नमी भी बनी रहती है ठीक है third option था hot and dry तो hot and dry कैसे होगा hot and dry तो desert में होता है ठीक है तो इसका जो है वो सही answer हो जाएगा second question no.3 देखिए out of the given definition which is the most appropriate definition of climate इसे जो भी निचे statement लिखी है इनमें से कौन सी जो है वो appropriate most appropriate definition climate की मतलब की कौन सी जो है वो सही definition आपको लग रही है फर्स देखिए change in weather condition in a year यह बहुत है कि जो weather है वो change होता रहता है weather की condition है जो change होती रहती है year में ठीक है second average weather pattern of many years तो हमारा सही answer हो जाएगा average weather pattern of many years जैसे मैंने आपको बताया था कि 20 year 20 years या 30 years का temperature जो है वो देखा जाता है उसका एक average लिए जाता है कि average जो है वो temperature माइनस में है या कितना है तो वो होता है climate वहां पर बोला जाएगा climate ठीक है fourth option देखिए अच्छा जो third का हो जाएगा मारा second option सही question देखिए which are the following briefly describe the desert climate वहां पर कैसा होता है वहां पर बारिस नहीं होती है तो ड्राय होगा तो temperature तो काभी जादा होता है तो hot भी होगा hot and dry तो मारा third option सहीं हो जाएगा question number five देखिए which of the following statement which of the following statement is incorrect for penguins और देखिए penguins के बारे में देख रहा है दे हडल टूगेदर वो तो साथ में भी रहते हैं ठीक है तो यह बात सब्सक्राइए है second देखिए they cannot swim नहीं यह बात कर लाता है क्योंकि वो स्विम कर सकते हैं आसानी से ठीक है दे हैव बैबट फीट उनके जो है वो जो भी पैर होते हैं वो कापी चौड़े-चौड़े होते हैं तो इसने बोला था incorrect कौन है तो incorrect कौन है यहां पर second क्योंकि वो स्विम कर लेते हैं बहुत अच्छे से ठीक है तो सेक्ट अप्सन से हो जाएगा को सिक्सिंट देखे ता एबरेज वेदर टेकन ओवर लॉंग टाइम एबरेज वेदर लॉंग टाइम के लिए मैनी एयर्स के लिए तो इसका मतलब है वो क्लाइमेट की बात कर रहे है ठीक ह सेब्स देखे स्टॉंग टेल्स इंडिकेट एडप्टेशन फॉर यह भी हमने पढ़ा था कि स्टॉंग टेल्स कहां पर होती है मतलब कि कहां पर इस टाइब के एनिमल्स मिलते हैं ठीक है पोलर रिजन में तो इसका काम नहीं है स्टॉंग टेल का इसका मतलब है टॉपिकल रेन फ्रेस्ट में होगे टॉपिकल डिजन में होगे तो यहां पर दो यह ऑप्शन थे तो बहुत आसान था फर्स्ट ऑप्शन होगा कोश्य नम्रेट देखिए इन विच रिजन मडरेटली होट एंड बैट क्लाइमिट हमने पड़ा था जम्मू कस्मीर में जो है वो होट प्रेंट बैट क्लाइमिट होता है मडरेटी मतलगी वो चेंज होता रहता है ठीक है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए जम्मू एंड कस्मीर सेकिन लास्ट कोशी देखिए अ कार्निवर्स विट स्टिप्स ऑन इस बॉड़ी मूवस बैरी फास्ट वाइल कैचिंग इस प्र तो कहां पर भी लेगे पोलर जी रिजन में तो उनका कोई काम नहीं है तो ट्रॉपिकल रिजन में मिलेंगे ठीक है कोशी नंबर लास्ट देखिए लास्ट कोशी नंबर टैंथ बैन और दा मैक्सिमम टेंप्रेचर लाइकली टू अकर डियूरिंग अडे यह बुझ रहे कि मैक्सिमम टेंप्रेचर एक दिन में कब जैसे होता है ठीक है तो आप्टरनून में मॉर्निंग टाइम में जो है वो टेंपरिचर जो है वो कम होता है इसलिए मॉर्निंग टाइम में आपको ठंड भी लगती है ठीक है तो इसका सही आप्टरनून तो मैंने आप पर सम्मिट कर दिया सम्मिट जैसे किया मैंने आप अपना व्यू स्कोर दे ठीक है लिख सकते नहीं है लिखेंगे आप लोग फिर कपी पर ठीक है होगे थैंक यू